ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर आप सुन रहे हैं एफएम गोल्ड के प्रसारण। ये है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम और आज कार्यक्रम में आपके साथ हूं मैं ज्योत्सना और मेरे सहयोगी रजनीश।
रजनीश।
नमस्कार रजनीश, कैसे हैं आप?
बस एकदम बढ़िया और
और जैसे कि रजनीश, हमारे सभी श्रोता जानते हैं कि ये कार्यक्रम है खास और खास हमारे किसान भाइयों के लिए।
हम्म
तो किसान भाइयों से और खेती से जुड़ी हुई जितनी भी चीजें होती हैं उन सब के बारे में हम यहाँ कार्यक्रम में बात करते हैं।
बिल्कुल सही कहा ज्योत्सना। देखिए और आपने कहा कि देखिए कि अब धीरे धीरे हमें तो मौसम में ना थोड़ी सी ठंडक सी, हल्की सी ठंडक आने लगी है और शरद ऋतु का एहसास सा होने लगा है।
जी, जो ये पिछले, बिल्कुल ठीक कहा आपने, जो ये पिछले तीन दिन चार दिन लगातार उत्तर भारत में जोरदार बारिश हुई है, हमने पिछले कार्यक्रम में इसके बारे में बात भी की थी पिछले दिनों, और इसने मौसम में एकदम से परिवर्तन किया है और अब यूं कहिए अक्टूबर आने को ही है, बस कल एक, आज आज कल आखिरी दिन है।
जी। बारिश है। जी जी। हम्म हम्म। जी। और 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 देखिए इसमें ज्योत्सना एक बात है कि जैसे ही शरदकालीन की जो ये आहट है, एहसास जो होता है, और इसी के साथ जो हमारे किसान भाई बहनों के लिए जो खास तौर से जो गन्ने की बुआई करते हैं उनके लिए भी एक खास समय होता है।
हम्म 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 बिल्कुल ठीक कहा आपने
और यही वजह है कि जो आज का हमारा विषय है वो है शरदकालीन गन्ने की उन्नतशील किस्में एवं बिजाई।
जी।
और
स्टूडियो में हमारे साथ हैं डॉक्टर उपेन्द्र सिंह तेवतिया, जो कि मुख्य प्रबंधक कृषि विज्ञान इंडियन पोटाश लिमिटेड नई दिल्ली से आकर हमारे साथ जुड़े हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में। और साथ ही हम अपने श्रोताओं को बताना चाहते हैं डॉक्टर साहब कि ये एक फोन इन कार्यक्रम है। हमारी फोन लाइन अगले तीस मिनट तक खुली हुई है आपके लिए। विषय से संबंधित किसी भी प्रश्न का स्वागत है। हमारा फोन नंबर है दो तीन चार दो एक छह शून्य आठ। मैं नंबर रिपीट कर रही हूँ, two three four two one six zero eight. Delhi से बाहर के श्रोता शून्य एक एक डायल करना ना भूलें, जो कि दिल्ली का कोड है। और आज का हमारा विषय एक बार फिर से दोहरा देते हैं, शरदकालीन गन्ने की उन्नतशील किस्में एवं बिजाई। डॉक्टर साहब, जैसे कि रजनीश ने अभी बताया कि अब शरदकाल का लगभग आगमन हो चुका है और एक महीना बाद ठंड शुरू हो ही जाएगी, तो इस समय जब गन्ने की बिजाई की जाती है तो हमारे किसान भाइयों को किन किन बातों का खास तौर पर ख्याल रखना चाहिए, या यूं कहिए कि किस तरह से खेत की तैयारी उन्हें करनी चाहिए, किस तरह से ये जो गन्ना, ये जो फसल होती है शीतकालीन, ये किस तरह से उनके लिए फायदेमंद है।
जी, ज्योत्सना जी और रजनीश जी, सबसे पहले मैं ऑल इंडिया रेडियो का धन्यवाद करना चाहूँगा, जो कि आप मुझे समय समय पर किसानों से रूबरू होने का अवसर प्रदान करते रहते हैं।
जी।
जैसे कि आपने बताया कि आज ये कल से शरदकालीन फ़र्स्ट अक्टूबर से मानते हैं ये खरीफ सीज़न शुरू हो रहा है और किसान भाई जिनके खेत खाली हैं और जो या गन्ना बोना चाहते हैं शरदकालीन, वो अब गन्ना बिजाई के बारे में विचार विमर्श कर रहे होंगे।
जी। हम्म। जी।
और देखिए, सबसे पहले जब हम गन्ने की खेती करने की बात करते हैं तो किसान ये ए, सोचता है कि मैं बीज कौन सा बोऊं, तो वो बीज की तलाश में लगता है।
जी। हम्म
और तो बीज जैसा कि विषय भी है, उन्नतशील किस्में कौन सी हैं, तो देखिए जो शीघ्र पकने वाली जो किस्में हैं, मैं वैसे तो किस्में बहुत सारी हैं लेकिन मैं प्रमुख किस्में बता रहा हूँ कि अभी जो नई किस्में आई हैं उनमें एक है सीओ पंद्रह जीरो तेईस, जो S B I sugar cane breeding institute regional
हम्म जी। हम्म जी।
ji ji.
centre है करनाल में, वहां से विकसित हुई है और बहुत ही अच्छी वैरायटी है।
हम्म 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 हम्म
और जैसा कि सभी किसान भाई जानते हैं कि जो एक वैरायटी सीओ जीरो दो सौ अड़तीस जो कि ज्यादातर बोई जाती है, उसमें लाल सड़न रोग की समस्या आ चुकी है।
हम्म हम्म हम्म।
पूर्वी उत्तर प्रदेश में तो काफी आ चुकी है, लेकिन अब यहाँ भी जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है यहाँ पे भी उसने दस्तक दे दी है और पिछले साल से यहाँ पे भी वो अपना नुकसान कर रही है।
जी जी।
जी।
हम्म हम्म
तो जो सीओ पंद्रह जीरो तेईस है वो एक अच्छी वैरायटी है।
हम्म
दूसरा एक शाहजहांपुर से सी ओ एस पंद्रह दो सॉरी तेरह दो सौ पैंतीस निकली है,
हम्म हम्म
हम्म
हम्म
वो भी बहुत अच्छी वैरायटी है। और एक लखनऊ जो Indian Institute of sugar cane research है वहां से सी ओ एल के चौदह दो सौ एक वैरायटी निकली है।
हम्म हम्म जी।
और ये जो है वैरायटी, तीनों वैरायटी जो लाल सड़न रोग है इसके प्रति प्रतिरोधी है,
जी।
हम्म
यानी कि इनमें ये रोग नहीं लग सकता।
हम्म
हम्म हम्म
और जो ये पंद्रह जीरो तेईस है और जो जीरो एक सौ अठारह है, ये दोनों वैरायटी भी लाल सड़न रोग के प्रति प्रतिरोधी हैं।
हम्म हम्म जी।
जी।
तो किसान भाई इन इन वैरायटी का चुनाव करें।
हम्म।
इसके अलावा देखिए जो लाल सड़न रोग आया है वो वहां पे ज्यादा आता है जहां पे जल भराव की समस्या होती है।
जी।
तो जल भराव की जो एरिया है, क्षेत्र है, उनके लिए किसान भाइयों को मैं सुझाव दूंगा कि ये वैरायटी है यूपी nine five three zero और को कोसा यानी C O S nine six four three six.
हम्म। हम्म। हम्म।
एक वैरायटी है C O S one zero two three nine.
हम्म।
हम्म।
ये वैरायटी ऐसी है कि जहाँ पे जल भरता है वहाँ पे।
जी जी।
कुछ किसान भाई ऐसे भी होते हैं, कुछ जमीन ऊसर है उनकी, तो ऊसर जो जमीन है उसके लिए एक वैरायटी है यूपी चौदह दो सौ चौंतीस, वो बहुत अच्छी वैरायटी है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी जी।
इसके अलावा बहुत सारी वैरायटी हैं, जनरल भी हैं, वो हैं, लेकिन मेन वैरायटी यही है जो पूरे उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब आसपास के क्षेत्र में इसमें जो है उगाए जा सकते हैं।
हम्म हम्म। जी, कार्यक्रम की शुरुआत में ही आपने रोग प्रतिरोधी किस्मों के बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी दी डॉक्टर साहब। इसको एक बार फिर आपसे पूछेंगे ताकि जो किसान भाई अभी कार्यक्रम से नहीं जुड़ पाए हैं वो उन फिर से उन्हें जानकारी प्राप्त हो जाए।
बिल, बिल्कुल जी, बिल्कुल
आ,
तो डॉक्टर साहब मैं एक बात और पूछना चाहूँगा, ये तो आपने बताई किस्मों की बात, लेकिन साथ ही साथ जैसे जब तैयारी है तो उसमें मिट्टी भी एक महत्वपूर्ण बात होती है, तो मिट्टी का उपचार करने की ज़रूरत होती है?
जी।
डॉक्टर साहब एक कॉलर है कॉलर कॉलर है हमारे साथ।
मुझे लगता है फ़ोन आ रहा है। जी जी। तो किस तरह से खेत की तैयारी में मिट्टी का उपचार किस तरह से करना चाहिए, उसके लिए क्या आप हिदायतें देंगे?
देखिए रजनीश भाई, आपने बहुत ही अच्छी अच्छा सवाल किया है, क्योंकि गन्ने की फसल जो है खेत में लगभग दो साल तक रहती है और तीन साल तक भी कुछ किसान दो रेट्यून भी लेते हैं, दो पेड़ी भी लेते हैं।
जी। हम्म
तो खेत की जो तैयारी है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए।
हम्म
और देखिए, तैयारी करते समय मैं किसान भाइयों को एक ही बात बताता हूं कि गन्ने के लिए गहरी जुताई का बहुत महत्व है, क्योंकि गन्ने की जो जड़ें हैं वो लगभग दो फीट तक जाती हैं।
हम्म जी। हम्म
और आजकल जो जुताई की पद्धति आ रही है और जिस तरह से नए नए उपकरण आ रहे हैं, पहले हम देसी हल से बहुत गहरी जुताई करते थे, उसके बाद जो कल्टीवेटर आए तो और गहराई घट गई, अब रोटावेटर आ गए और गहराई घट गई है, और रोटावेटर तो कॉम्पैक्टनेस भी बढ़ाता है सॉइल में।
जी। जी। जी।
तो देखिए, जो चीजल प्लो, जो सब सॉइलर हम कहते हैं, तो जिनकी जमीन अच्छी है नीचे तक, गहरी जमीन है, यानी नीचे ऊसर से जो है परिवर्तित नहीं हुई है, ऊसर को सुधार करके नहीं बनाई गई है, बहुत अच्छी जमीन है, गहरी जमीन है नीचे तक, वो मिट्टी पलटने वाले हल से जुताई करें।
हम्म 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 जी।
अगर जिनके जिन्होंने ऊसर है, जिनके जिन्हें ये है कि नीचे हमारी कुछ ऊसर जमीन है और खराब जमीन है, तो उसको पलट मिट्टी पलटने वाले हल से जुताई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो जो अनुपजाऊ जमीन नीचे है, जो मिट्टी है, वो ऊपर आ जाएगी, तो वो अच्छा नहीं है।
जी। जी।
तो वो चीजल प्लो होता है एक जो चीरता है।
हाँ हाँ।
देखिए, एक तो मिट्टी को पलटता है, ऊपर की मिट्टी नीचे और नीचे की मिट्टी को ऊपर कर देता है।
हाँ हाँ।
एक होता है चीरता है, वो सीधे, वो दो ढाई फुट की गहरी जुताई करता है और चीजलर प्लो कहते हैं, और वो एक ही फाला लगता है ट्रैक्टर में एक बार में, उससे जुताई जरूर करें और कल्टीवेटर से भी गहरी जुताई करें।
हम्म हम्म हम्म
जी।
कहने का मतलब ये है, जुताई करते समय देखिए दो साल तक फसल रहती है, जो आपका जैविक खाद है उसकी भी अगर 10 टन प्रति हेक्टेयर की अगर डाल दें तो बहुत अच्छी बात है।
जी। हम्म।
जी।
जी डॉक्टर साहब एक बार फिर से जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं हमारे श्रोता, सुनते हैं उनकी बात।
जी जी।
हेलो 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 जी नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
हेलो
आपका शुभ नाम?
मेरा नाम प्रताप सिंह है, ग्रेटर नोएडा गौतम बुद्ध नगर से।
जी स्वागत है आपका कार्यक्रम में, प्रश्न बताइए अपना।
प्रश्न ये है मैडम के जो गन्ने की खेती है इससे दो फसल कैसे ले सकते हैं, कौन कौन सी उसमें क्या क्या लगा सकते हैं, गेहूँ भी लगा सकते हैं और क्या क्या लगा सकते हैं, उससे क्या गन्ने की फसल में तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा दूसरी फसल साथ में?
हम्म।
जी।
डॉक्टर साहब।
देखिए, हमारे जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में और पूर्वी उत्तर प्रदेश में ये एक बहुत बड़ा अंतर है कृषि पद्धति का कि इधर जो है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, हमारे किसान भाइयों को गेहूँ के बाद में गन्ना बोने की प्रथा है।
जी।
किसान भाई चाहते हैं कि मैं एक फसल गेहूँ की ले लूँ, तो उन किसान भाइयों के लिए मैं ये बताना चाहूँगा कि आप अगर दोनों जो सह फसली कहते हैं, गेहूँ की और गन्ने की फसल एक साथ भी ले सकते हैं। उसका एक बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बताता हूँ कि आप जैसे ब्रॉडकास्ट करके आप बीज बखेरते हैं गेहूँ का और जुताई करके और आप उसमें पाटा लगा देते हैं तो आप गेहूँ उगाते हैं। आप ऐसा करिए कि यही कार्यक्रम करिए, आप उसमें आप बीज बखेरिए, खाद बखेरिए और उसमें जो है पाटा लगाइए और बाद में गन्ने के खूड़ रेजर से निकाल दीजिए और उसमें आप गन्ना बो दीजिए। उसके बाद में जो पहली सिंचाई दोनों की लगभग एक ही समय पर आएगी, तो आप उस समय जो आपकी रीज होंगी वहाँ पर आपका गेहूँ उग जाएगा और जो नीचे वाली जगह में उसमें आपका गन्ना उग जाएगा। उसके दो फायदे होंगे, जब उसके बाद आप उसमें सिंचाई करेंगे तो गन्ने के जो खूड़ होंगे वो गहरे होंगे और जो गेहूँ रिज पे होगा तो उसमें नमी बहुत कम पहुंचेगी और वो बहुत अच्छा रहेगा उसके लिए, जितनी जरूरत है उतनी नमी पहुंचेगी, तो गेहूँ भी अच्छा होगा और गन्ना भी होगा। फिर आप गेहूँ काट सकते हैं और इतने गेहूँ काटेंगे आपका गन्ना एस्टेब्लिश हो जाएगा और काफी बड़ा हो जाएगा। उसके बाद तुरंत जो है उसकी गेहूँ काट के जुताई करवा दें तो गन्ना बहुत अच्छा चल निकलेगा। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है।
जी, प्रश्न जी जी, प्रश्न पूछने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं आपको संतोषजनक उत्तर मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, अब कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं।
जी
अब बात करते हैं कि ये जो शीतकालीन बुआई की जाती है इसके खास फायदे क्या होते हैं?
देखिए ज्योत्सना जी, इसके फायदे किसान को भी होते हैं। किसान को तो ये फायदा होता है कि जो जो गन्ना प्रिय किसान है,
हम्म
हम्म हम्म हम्म।
जो बहुत लगाव होता है गन्ने से जिनको, उनको जो फसल बहुत जल्दी तैयार हो जाती है उनकी, और जब ये अक्टूबर नवंबर में उनकी फसल बहुत बड़ी दिखाई देती है, उनको एक अच्छा फीलिंग भी होती है कि सबसे अच्छी फसल होती है उसकी।
जी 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म
दूसरा ये है कि जो मील है उनको भी फायदा होता है क्योंकि वो मील जल्दी चला सकते हैं, उसमें शुगर की रिकवरी अच्छी आ जाती है।
हम्म हम्म।
तीसरी बात है, जो गुड़ बनाने वाले हैं उनको भी जल्दी गुड़ मिलेगा,
हम्म।
जी।
क्योंकि इसी का गुड़ बनता है सबसे पहले जो जो अक्टूबर में बोते हैं, क्योंकि जो मई में बोएँगे उसका गुड़ आपको अक्टूबर में नहीं बन सकता।
जी जी। हम्म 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 नहीं बन सकता।
हम्म।
तो देखो इसमें जो है इतने फायदे हैं।
हर तरह से फ़ायदे हैं।
दूसरी बात यह है कि आप इसमें अक्टूबर में अगर गन्ना बोएँगे तो आपका फरवरी मार्च तक आपका गन्ना बहुत बड़ा हो जाएगा, और जब जैसे ही जब जो बारिश वारिश आएगी तो बहुत अच्छी उसकी ग्रोथ होगी, क्योंकि जो ये लोग जो गेहूँ काट के बोते हैं
हम्म। हम्म।
जी।
फिर उसमें फिर बहुत गर्मी हो जाती है एकदम से, तो
हम्म।
हम्म हम्म।
वो लगभग जून तक बहुत अच्छा गन्ना नहीं हो पाता है गर्मी की वजह से, और
हम्म।
हम्म
अंकुरण भी बहुत कम हो पाता है
हम्म।
हम्म
गर्मी वाले में।
हम्म।
इसमें अक्टूबर वाले में अंकुरण लगभग नब्बे प्रतिशत अंकुरण होता है, और जबकि आप अप्रैल में बोगे उसमें पचास प्रतिशत अंकुरण होता है,
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
तो पैदावार में बहुत बड़ा अंतर होता है।
जी।
हम्म।
और किसान भाई की एक मन स्थिति रहती है कि भाई गेहूँ ले लूँगा मैं ज्यादा, लेकिन ज्यादा अंतर उससे नहीं पड़ेगा,
हम्म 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 हम्म।
हम्म।
वो गेहूँ भी ले सकता है, गन्ना भी, और उसमें उसको
हम्म।
हम्म।
फायदा ज्यादा रहेगा।
हम्म।
हम्म।
और
डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पे पूछना चाह रहा था कि जैसे आपने उर्वरकों की बात की, तो उसमें क्या गोबर की खाद भी लगा सकते हैं?
गोबर की खाद और गली सड़ी खाद, उसका बहुत ही ज्यादा महत्व है, ना केवल गन्ने की क्रॉप में बल्कि सभी क्रॉप्स में।
जी जी। जी जी।
हम्म हम्म।
और जिस तरह से हमारी जो भारतीय मृदा है उनकी जो उर्वरता घटती जा रही है और ऑर्गेनिक जो मैटर है वो घटता जा रहा है, ऐसी परिस्थिति में जैविक उर्वरक का उपयोग बहुत ही आवश्यक हो गया है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और समय की आज आवश्यकता है कि हम जो कूड़ी का गला सड़ा खाद जो है वो डालें, क्योंकि जब से मैकेनाइजेशन आया और पशुओं की संख्या घटी है, तो जो किसान के पास जो उपलब्ध पहले होता था ये खाद गोबर का, उसकी में कमी आई है और अब वो इतना नहीं डाल पाता है।
हम्म जी। हाँ हाँ। हम्म
तो जैसे शुगर मिल्स की प्रेस मड है, उसको कंपोस्ट करके उसको डालिए, तो वो डालना बहुत जरूरी है।
जी। हम्म
उसमें जो हम केमिकल फर्टिलाइजर डालेंगे ना खाद डालने के बाद में,
जी जी जी।
हम्म।
उनकी भी कार्य क्षमता बढ़ती है,
बढ़ जाएगी।
हम्म।
जी।
क्योंकि जो खाद होती है ये जैविक खाद,
जी जी।
हम्म।
इसमें ये गुण होता है कि ये जो न्यूट्रिएंट है केमिकल फर्टिलाइजर से जो डालते हैं उनको अपने अंदर ये अवशोषित कर लेती है और जब फसल को जरूरत होती है तब देती है।
हम्म। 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 जी।
जी।
दूसरा ये है कि जो पानी की अवशोषण क्षमता भी ये बढ़ती है इससे, तो वो वो भी, और मिट्टी की संरचना में भी सुधार आता है, उसमें वायु संचार भी बढ़ता है।
हम्म। हम्म।
देखो पौधे के लिए, हाँ वायु कितने फायदे हैं देखिए, सी कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, ये तीन जो तत्व हैं संरचनात्मक तत्व कहलाते हैं, और इनका 96 प्रतिशत, छियानवे प्रतिशत भाग पौधे का इन्हीं तीन उनसे बना होता है।
कुल मिलाकर कितने फ़ायदे हैं? जी जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जी।
चीज़ों से बनता है जी।
और सबसे संतोषजनक बात यह है कि पौधे अपने आप इनको हासिल कर लेते हैं, पानी
जी।
जी जी।
से, हवा से, मिट्टी से।
जी।
हम्म।
तो जो ऑर्गेनिक मैटर की बात कर रहे हैं, जब वो जमीन में होगा तो जो ऑक्सीजन है उसकी मात्रा जमीन में अवेलेबल रहेगी और पौधों को ज्यादा मात्रा में मिलेगी।
हम्म।
तो इसके बहुत फायदे हैं, अनगिनत फायदे हैं ऑर्गेनिक मैटर।
हम्म।
डॉक्टर साहब, यहाँ एक बात और कि जैसे कुछ किसान भाई एक आंख का टुकड़ा लगाते हैं या फिर या दो आंख का टुकड़ा, तो इसमें क्या अंतर है और कौन सा प्रेफर करना चाहिए, किसको लगाना चाहिए और इसके क्या फायदे हैं?
देखिए रजनीश जी, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है और जहां जहां भी मैं बोलता हूं ये मेरा प्रमुख विषय रहता है कि गन्ना एक आंख का बोया जाए या दो आंख का बोया
जी। विषय है तो चलिए।
हम्म।
जाए।
जी जी।
देखिए इसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है, एक
हम्म हम्म।
हम्म।
हाँ जी।
सिद्धांत क्या है।
हम्म।
देखिए गन्ने की जब आंख देखें आप, आंखों का क्रम देखें
हम्म।
जी।
जी जी जी।
तो वो विपरीत दिशा में होती हैं।
हम्म।
जी।
एक आंख इंटरनोड की अगर पूरब में होगी तो दूसरी पश्चिम में होगी
हम्म।
जी।
अगर गन्ने में देखें
गन्ने
जी जी।
तो उसमें हम अगर दो आंख का गन्ना लेंगे और उसको जमीन पे डालेंगे
हम्म।
हम्म हम्म।
तो उसकी देखिए परिस्थिति जो बनेगी वो ए, एक आंख उसकी नीचे रहेगी
हम्म
हम्म।
अगर डालोगे तो एक ऊपर रहेगी।
हम्म।
जी।
एक स्थिति ये भी हो सकती है कि साइड बाय साइड में भी,
हम्म।
हम्म।
लेकिन किसान इतना ध्यान नहीं रखता, उसको ऐसे ही डालता है, पैर रखता है और आगे चला जाता है उसको डालते
हम्म।
जी जी।
उससे 50 परसेंट अंकुरण के चांस है।
हम्म।
हम्म हम्म।
अब एक आंख का अगर गन्ना आप बोओगे, एक आंख को आप ऊपर कर सकते हो, दो आंख के गन्ने में आप दोनों आंखें ऊपर नहीं कर सकते।
हम्म। नहीं कर सकते।
जी।
तो एक आंख जब हरा आंख आप ऊपर कर दोगे तो आपका जो अंकुरण है वो काफी बढ़ जाएगा, नब्बे प्रतिशत बढ़ जाएगा
हम्म।
हम्म हम्म।
आंखों की वजह से, क्योंकि अंकुरण में और बहुत सारी चीजें होती हैं, नमियां होती
हम्म।
हम्म
हम्म हम्म
हैं, वो होते हैं, लेकिन जो जो इस फैक्टर के
हम्म।
हम्म।
कारण केवल ऊपर करने के
हम्म।
हम्म।
कारण आपका नब्बे प्रतिशत से ज्यादा अंकुरण पहुंच जाएगा
हम्म।
जी।
हम्म
और जो प्लांट पॉपुलेशन है वो बिल्कुल उचित हो जाएगी, आपकी जो पैदावार है वो बढ़ जाएगी।
हम्म हम्म। डॉक्टर साहब, इसी से जुड़ा हुआ एक और प्रश्न है कि गन्ने के बीज और गन्ने में फर्क क्या होता है?
हाँ, ये देखिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
जी।
जनरली क्या है कि किसान जो गन्ना खड़ा है उसको सारे को बीज मानता है
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा।
कि काटा नीचे से और सारा बो दीजिए, ये बीज है,
हाँ हाँ जी। हम्म।
हाँ।
जबकि ऐसा नहीं है।
हम्म।
हाँ हाँ।
देखिए जो वैज्ञानिक कहते हैं और वो प्रूव भी है, वो जो गन्ने का ऊपर का एक तिहाई भाग होता है उसको बीज में यूज करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर जो भी प्रोग्रेसिव Farmer है वो ऐसा ही करते हैं,
हाँ जी हाँ जी। हम्म हम्म हम्म
हम्म हम्म।
तो उसको क्यों करना चाहिए? अब देखिए कहेंगे किसान भाई के भी ऊपर में क्या ऐसी चीज है कि वहां करना।
हम्म।
देखिए एक हार्मोन होता है ऑक्सिन,
हम्म।
जी।
वो प्लांट में ऊपर की तरफ होता है
हम्म।
हम्म हम्म।
और उसकी वजह से अंकुरण क्षमता अच्छी होती है।
जी।
और जो ऊपर की आंखें होती हैं वो बिल्कुल यंग होती हैं, वो जवान आंखें होती हैं।
हम्म। हम्म।
आप गन्ने में आंख की पोजीशन, आंख की दशा भी देखेंगे ना तो नीचे वाली आंख बिल्कुल सूख गई और इतनी बूढ़ी हो चुकी होती है और ऊपर की आंख बिल्कुल एकदम यंग रहती है बिल्कुल।
जी जी। सूख गई होंगी। जी जी जी। न, न, हाँ, नमी कायम होती है उसमें।
हाँ उसमें और देखिए जहां शुगर की मात्रा कम होगी ना वहां पे अंकुरण क्षमता ज्यादा होती है, तो ऊपर के पोर्शन में शुगर कम होती है और नीचे ज्यादा होती है, तो वो वो उसमें और अंकुरण क्षमता इसलिए बढ़ जाती है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
जी।
तो इसलिए जो गन्ना होता है वो ऊपर के एक तिहाई भाग जो होता है वो गन्ने का बीज कहलाता है और जो गन्ना होता है वो तो पूरा है गन्ना तो।
हम्म। जी। वो नीचे का मतलब वही एक तिहाई को छोड़कर।
हाँ तो ये एक तिहाई को छोड़कर तो ये इसमें अंतर होता है।
जी डॉक्टर साहब एक छोटी सी नज़र डाल लेते हैं, बीज की तैयारी और खेत की तैयारी किस तरह से की जाए?
हाँ देखिए भी खेत की तैयारी के बारे में तो मैंने बताया कि गहरी जुताई करनी चाहिए।
जी जी। हम्म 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 हम्म।
जी।
मैंने ये भी बताया कि हाँ मैंने दोनों बात बताई।
कि पलटना चाहिए उसे, आजकल जो कल्टीवेटर का यूज किया जाए। जी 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 जी।
और अब जो अगर बीज की तैयारी, देखिए बीज उपचार का बहुत महत्व है, विशेषकर आज जहां लाल सड़न रोग आ गया है,
हम्म हम्म। हम्म हम्म
जी जी।
हम्म
तो दो तरह की चीजें होती हैं, एक तो बीज उपचार और एक मृदा उपचार।
हम्म हम्म
हम्म हम्म।
ये लाल सड़न रोग जो है इतना खतरनाक रोग है,
हम्म
हम्म
ये किसी भी माध्यम से एक खेत से दूसरे खेत में जा सकता है।
जी।
हम्म
जैसे मैं आपको इसके उपचार से पहले मैं ये सावधानियां बताऊं कि इससे बचने के लिए क्या करना चाहिए।
जी।
देखिए किसान भाई, एक तो जो भी इन्फेक्टेड, जो लाल सड़न रोग से प्रभावित गन्ना है उसको कभी भी बीज के रूप में उपयोग ना करें।
फेंकना।
हम्म।
और न केवल इतना ही, अगर उसमें कोई औजार जैसे काटते हैं ना जिससे गन्ने को, वो अगर ऐसे खेत में यूज किया गया है जिसमें लाल सड़न रोग है तो उसको एज सच उसमें यूज ना करें, और अगर यूज भी करें तो उसको गर्म पानी में अच्छी तरह से उबाल के उसको जो है ट्रीटमेंट कर लें तब करें।
जी जी। हम्म
दूसरा किसान भाई ये ध्यान रखें कि जो भी उसका जो चारा है, जो लाल सड़न रोग जिस खेत में आ चुका है, अगर उसमें चारा यूज कर रहे हैं और चारे से जो पशुओं का गोबर है उसको भी दूसरे के खेत में ना डालें, दूसरे खेत में।
हम्म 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 जी।
ये वो जो फंगस है ना, ये लाल सड़न रोग, ये गोबर के द्वारा भी दूसरे खेत में जा सकती है।
जी जी हाँ बिल्कुल। जी।
तो इस तरह का इतना ध्यान रखना पड़ता है इसमें।
हम्म हम्म हम्म
तो अब उसके बाद में कि इसका उपचार कैसे करें। बीज का उपचार, एक दवा आती है थायोफिनेट मिथाइल, उसका उससे जो है उपचार करें। और जो आपने एक आंख के गन्ने की बात कही थी,
जी।
हम्म।
उसका फायदा ये भी है, जब दवा से उपचारित करते हैं तो उसमें दोनों तरफ से दवा एंटर करती है।
हम्म जी।
दो आंख का गन्ना होगा तो वो एक आंख में एक तरफ से उधर जाएगा, एक तरफ में उधर, बीच में तो दवाई नहीं पहुंच पाती है।
जी।
जी जी।
दूसरी बात, गन्ने को एक आंख के कटे हुए गन्ने को पूरी रात इसके घोल में, थायोफिनेट घोल में करें,
हम्म उपचारित करें।
हम्म।
200 एम एल, 200 ग्राम दवा लेके इसकी, और उसको एक गड्ढा बनाए, उसमें पॉलीथीन करे किसान, पॉलीथीन में पानी भर दे, उसमें सारे बीज को रात भर डाल दे, एक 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 आंख के, सुबह को उसकी बुआई कर दे।
हम्म। जी। अच्छा। जी जी। हम्म हम्म। ठीक ठीक। हम्म हम्म हम्म।
और एक इंसेक्टिसाइड से करना चाहिए, कोई भी आप ले लीजिए, इमिडा क्लोप्रिड होता है उसको ले लीजिए, उसको भी डाल दीजिए साथ में।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
हम्म
तो ये तो बीज उपचार की बात हो।
ठीक है।
अब केवल बीज उपचार से भी ये लाल सड़न रोग रुकावट इसमें, क्योंकि ये तो जमीन से फैलता है, तो एक जो जमीन एक फंगस है, क्योंकि ये फंगस की बीमारी है लाल सड़न रोग तो एक फंगस है ट्राइकोडर्मा विरिडी,
नहीं, बिल्कुल। जमीन से हो रहा है। हम्म।
जी।
वो इस फंगस को खाता है ज़मीन में।
जी।
तो उसको जो है लगभग 10 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से वो बुआई करते समय उसको मिट्टी में मिला दें
हम्म।
हम्म।
और उसको गली सड़ी खाद के साथ में मिला दें तो और भी बहुत अच्छा है।
हम्म।
उसको कम से कम जो है आप एक कुंटल में, दो कुंटल में, और अगर उसको पहले से मिला के एक हफ़्ते पहले मिला के रख दें छाया में और उसके बाद खेत में डालें तो वो मल्टीप्लाई हो जाती है फंगस और ज़्यादा तो और ज़्यादा असर करेगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हम्म हम्म
तो ये दोनों तरीके हमें अपनाने चाहिए, बीज उपचार का और मृदा उपचार का, और ये सावधानियाँ जो मैंने बताई इनको रखना चाहिए अगर आप लाल सड़न रोग को खत्म करना चाहते हैं तो।
जी।
हम्म।
हाँ एक चलिए।
संदेश सुन लेते हैं हम।
अरे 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 क्या कर रहा है? इधर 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 हम बोल रहे हैं तेरे बीजू का।
उतला बोल रहा है?
हाँ पक्षियों से तो हम खेत को बचा लेते हैं पर इन घातक रसायनों से कैसे बचाएं?
मतलब?
देख बेटा, तू जो ये अंधाधुंध रसायन मिलाता है ना मिट्टी की सेहत बिगड़ने लगी है और जब माटी ही कमजोर पड़ जाएगी तो उपज कैसे सेहतमंद होगी? हाँ? अरे पहले ऐसा नहीं था, पूछना अपने बड़े बुजुर्गों से, कैसे फसल लहलहाती थी शुद्धता झलकती थी हाँ माटी भी तंदुरुस्त और लोग भी अरे अब पहली वाली बात कहाँ?
पर अब तो सब यही डाले हैं।
सब नहीं आज भी लाखों जागरूक किसान परंपरागत विधि से फसल उगा रहे हैं खर्चा कम और उपज की कीमत भी बेहतर पा रहे हैं रे बेटे एक्सपीरियंस से बता रहे हैं धूप में बाल सफेद नहीं किए हैं हाँ।
सच है? ठीक है भाई, मैं भी आज से जैविक खेती शुरू करूँगा।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए सुरक्षित हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाएं कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार।
सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर आप सुन रहे हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम Kisan Ki Baat. फोन इन कार्यक्रम है दो तीन चार दो एक छह शून्य आठ है हमारा नंबर और विषय है शरदकालीन गन्ने की उन्नतशील किस्में एवं बिजाई। डॉक्टर साहब, मृदा परीक्षण की अगर बात करें, जो आज का हमारा टॉपिक है, इस पे तो आप क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, मृदा परीक्षण बहुत ज़रूरी है।
भाग है किसी भी फ़सल के लिए।
हाँ भाग है, क्योंकि देखिए, अगर हमें ये नहीं पता होगा कि हमारी ज़मीन में कौन से तत्वों की ज़रूरत है, कौन से तत्वों की कमी है तो हम फिर अपनी मर्ज़ी से डालेंगे जो भी डालते हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें क्या है कि जिसकी कमी नहीं है वो हम डालेंगे और जिसकी कमी है उसे नहीं डालेंगे तो हमारा पैसा बेकार जाएगा। तो उसमें मृदा परीक्षण बहुत ज़रूरी है और देखो किस मृदा परीक्षण में दो तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं कि जिस तरह से नमूना लेना है उसका बड़ा महत्व है।
हम्म।
अगर नमूना ही गलत हो गया तो आपके रिज़ल्ट गलत आएँगे।
जी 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 जी।
नमूना लेने के लिए किसान भाइयों को चाहिए कि जब नमूना ले रहे हैं उससे एक महीना पहले से कोई खाद ना डाला हो।
हम्म। हम्म।
जहाँ से नमूना लें वहाँ कूड़ी का खाद ना पड़ा हो, कपड़े ना हो मतलब एक एक साफ़ सुथरी रिप्रेजेंटेटिव हो।
हम्म। साफ़ सुथरी ज़मीन हो।
हाँ।
हम्म हम्म।
दूसरा, एक एकड़ से पाँच जगह से सैंपल लेने चारों कोनों के लगभग कुछ अंदर से और एक बीच से।
हम्म हम्म ठीक है। कुछ अंदर से। हम्म।
जी।
उनमें से आप आधा आधा किलो मिट्टी लें, ऊपर के छह इंच की मिट्टी लें, उसकी घास वगैरह और वो बिल्कुल साफ़ कर दें, लेकिन मिट्टी ना हटाएँ ऊपर की।
जी। निकालना हम्म। हम्म हम्म
घास को इस तरह से छीलें कि वहाँ की मिट्टी वहीं पड़ी रहे और वो घास निकल जाए।
हम्म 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 जी।
उसमें वी शेप का एक कट लगाएँ और वी शेप के कट कट से एक एक इंच नीचे तक दोनों तरफ़ से आधी किलो मिट्टी एकत्रित करें।
हम्म। हम्म।
पाँच जगह से उसको एक जगह मिला लें, अच्छी तरह से मिला लें उसको, और उसको जो है बारी बारी से कट करके उसको ढेर को और उसको जो है आधी किलो तक कर लें, उसमें टैग लगाएँ अपने खेत का और उसको मृदा परीक्षण के लिए भेज दें।
हम्म।
और ये ध्यान रखें, जब मिट्टी टेस्ट कराएँ तो एन पी के के साथ साथ सूक्ष्म पोषक तत्वों की जाँच भी ज़रूर कराएँ,
ये जानकारी भी है। जी।
जी।
क्योंकि आजकल सूक्ष्म तत्वों की मिट्टी में बहुत कमी होती जा रही है।
हम्म।
तो आजकल तो जैसे सॉइल हेल्थ कार्ड पूरा बनता है, उसमें सारी जानकारी रहती है।
होती है और हो, होनी भी चाहिए और क्योंकि सूक्ष्म पोषक तत्वों का उसी तरीके से महत्व है जिस तरह से मनुष्य के शरीर में आयोडीन का महत्व है।
जी। जी।
आयोडीन नहीं होगी बच्चे का दिमाग का विकास नहीं हो पाता
जी।
जी जी जी, बिल्कुल।
इसलिए कम मात्रा में ज़रूरत है लेकिन उसे कम महत्व ना आके उसका।
डॉक्टर साहब, एक संक्षेप में आपसे, क्योंकि हमारा समय खत्म हो रहा है, तो मैं चाहूँ पूछना चाहूँगा कि गन्ने की फसल में जो खरपतवार है
जी जी, बिल्कुल ठीक।
हम्म।
उसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए, संक्षेप में बताएँ।
देखिए खरपतवार की रोकथाम के लिए दवाई भी आती है उसका भी तरीका है कि भी आप दवाई के द्वारा रोक सकते हैं कल्चरल प्रैक्टिस जो है आप हाथ से भी निकाल सकते हैं उसको।
जी। हम्म।
और दूसरा ये है कि गन्ने की जब आजकल करते हैं ड्रिप इरिगेशन तो उसको मल्चिंग करके भी उसको रोक सकते हैं और उससे मॉइस्चर भी कंजर्व होती है।
जी जी।
जी, डॉक्टर साहब, कुल मिलाकर बहुत ही कम समय में आपने हमें बहुत विस्तृत जानकारी दी। उम्मीद करते हैं हमारे किसान भाइयों को इस कार्यक्रम से बहुत फ़ायदा मिलेगा। और अब इजाज़त दीजिए मुझे ज्योत्सना और मेरे सहयोगी रजनीश को।
रजनीश, नमस्कार।
नमस्कार।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी. लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी. ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।